हेलो माय फ्रेंड्स, मेरा नाम है प्रीतम प्यारे और आप देख रहे हैं Pyare with PC YouTube channel. तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, आज के हमारी वीडियो का टॉपिक है परिवार पहचान पत्र यानी फैमिली आईडी। अब आप खुद से कर पाएंगे अपडेट, यानी आप खुद से परिवार पहचान पत्र में अपना अपडेशन कर पाएंगे खुद से। आप जानते हैं फ्रेंड्स कि सरकार ने इस पर रोक लगा दी थी कुछ दिनों के लिए, सरकार ने इसे ऑफ कर दिया था कि आप सेल्फ अपडेशन नहीं कर पाते थे, वहाँ पर एक नोटिस होता था। फ्रेंड्स, सरकार ने वो नोटिस हटा दिया है और अब आप बिना कैंप आईडी और बिना सीएससी आईडी के अपना डाटा अपडेट कर पाएंगे बिल्कुल खुद खुद से। तो चलिए फ्रेंड्स, आप कैसे कर सकते हैं हम इस वीडियो में आपको बताएंगे। आपको आ जाना है गूगल क्रोम के ऊपर या किसी ब्राउज़र को ओपन कर लेना है, चाहे आप कंप्यूटर से कर रहे हैं, चाहे लैपटॉप से या चाहे फ़ोन से। फ्रेंड्स, इसमें आपको एक प्रिंटर की ज़रूरत पड़ेगी जिसके द्वारा आप फ़ोटो कॉपी निकालेंगे परिवार पहचान पत्र की और उसमें अपना सिग्नेचर करके अपलोड करेंगे फ्रेंड्स। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर आपको टाइप करना है मेरा परिवार dot G O V dot in, मेरा परिवार dot Haryana dot G O V dot in, इस वाली साइट पर आपको जाना है। इसके बाद आप यहाँ पर आ जाएंगे फ्रेंड्स। अगर आप फ़ोन से कर रहे हैं तो आपको आ जाना है डेस्कटॉप ई थ्री डॉट के ऊपर और यहाँ पर डेस्कटॉप साइट को ओपन कर लेना फ्रेंड्स। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर मेरी कैंप आईडी लॉगिन है, इसलिए मैं इसे लॉग आउट कर देता हूँ। इसके बाद आपको आ जाना है अपडेट फैमिली डिटेल्स के ऊपर। आप यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड्स, बिल्कुल आपकी जो सेल्फ अपडेशन है यहाँ पर ओपन हो चुका है। फ्रेंड्स, इसमें क्या अंतर है चलिए हम आपको बता देते हैं। सेल्फ अपडेशन और इस अपडेशन में इतना अंतर है फ्रेंड्स कि जब आप अपना डाटा अपडेट करेंगे तो आपको मोबाइल नंबर की ज़रूरत पड़ेगी जो आपके जो परिवार पहचान पत्र है उससे लिंक है या फिर आधार कार्ड से लिंक है, वरना आप अपना डाटा अपडेट नहीं कर पाएंगे फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, आपका अगर परिवार पहचान पत्र बना हुआ है तो आपको जो परिवार पहचान पत्र बनवाते वक्त जो आपने मोबाइल नंबर रजिस्टर करवाया था उसमें आपका ओटीपी जाएगा, और नहीं तो आपके आधार कार्ड नंबर पर जो रजिस्टर्ड है उस पर एक ओटीपी जाएगा फ्रेंड्स। अगर है तो आपको येस कर देना है, अगर नहीं है तो आपको नो कर देना है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, इसके आपको यहाँ पर अपने आधार कार्ड नंबर डालने हैं और इसे चेक पर क्लिक कर देना है फ्रेंड्स। इसके बाद आपके आई डिटेल्स ओपन हो जाएंगे फ्रेंड्स। इसके बाद मैंने कल एक वीडियो डाली थी, आप उसे देख सकते हैं फ्रेंड्स। तो धन्यवाद फ्रेंड्स, अगली वीडियो में फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए सेफ रहिए, सुरक्षित रहिए, कोरोना से बचे रहिए। जय हिंद, जय भारत, जय हरियाणा। फ्रेंड्स, आप यहाँ पर अपना डाटा अपडेट कर पाएंगे। चेंजमेंट इतना ही है कि आपको रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर ओटीपी जाएगा। अगर आपके पास वो मोबाइल नंबर नहीं है तो आप सीएससी पर जा सकते हैं, अपने नियरेस्ट सीएससी के अंदर, या फिर जिसने के पास कैंप आईडी है उसके पास आप जाकर अपना डाटा अपडेट करवा पा पाएंगे फ्रेंड्स, और अपने मोबाइल नंबर भी चेंज करवा पाएंगे। अगर मोबाइल नंबर है तो आप सेल्फ अपडेशन कर सकते हैं। तो धन्यवाद फ्रेंड्स, अगली वीडियो में फिर से मिलेंगे।